नमस्कार। भगवान को शुक्रिया अदा करें, भगवान को थैंक यू कहें कि आपके पास खुश होने की ये नौ वजह है। बहुत से जने क्या करते हैं, भगवान की प्रार्थना करते हैं, रोज सुबह शाम को प्रार्थना करते हैं, भगवान को कुछ न कुछ शिकायत करते रहते हैं, कुछ न कुछ तो कंप्लेन करते रहते हैं अपनी जिंदगी से जुड़ी हुई। भगवान मेरे पास ये नहीं है, भगवान मेरे पास ये नहीं है, भगवान मुझे ये दे देना, भगवान मेरा ये कर। इंसान अपनी शिकायतों का पुलिंदा भगवान के सामने रखता रहता है कि भगवान आपने मेरे साथ ऐसा क्यों किया, भगवान मेरे को ऐसी स्थिति में क्यों पैदा किया, भगवान मेरी स्थिति ऐसी क्यों है, भगवान मेरा सारा परिवार, मेरे दोस्त, रिलेटिव ऐसे हैं, मैं ऐसा क्यों हूं। क्या आप भी तो भगवान को ऐसी शिकायत नहीं करते हो? अगर आप भगवान से शिकायत करते हो तो उससे पहले भगवान को धन्यवाद देना कि आपके पास भगवान ने आपको ये नौ चीजें दी हैं। भगवान को आपको थैंक यू कहना होगा, भगवान को आपको धन्यवाद देना होगा। वरना इस संसार, इस दुनिया में बहुत से लोग ऐसे हैं उनके पास ये नौ चीजें नहीं है, फिर भी वो जीते हैं, फिर भी वो इस दुनिया में अपने आप को स्टेबल करते हैं, वो किसी से शिकायत नहीं करते। लेकिन आप इतना सब कुछ होने के बाद भी भगवान से शिकायत करते हो, भगवान को कहते हो कि हे प्रभु मेरे साथ ऐसा क्यों है, प्रभु मुझे ऐसा क्यों बनाया। वो नौ चीजें क्या है जो भगवान को आपको थैंक यू कहना चाहिए, भगवान को धन्यवाद आपको कहना चाहिए। वो नौ चीजें ये हैं। देखिए, आप खुश रहें कि आप देख सकते हो, भगवान को धन्यवाद दें कि आप देख सकते हो। डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट कहती है कि इस दुनिया में चार करोड़ लोग अपनी आंखों से नहीं देख सकते, चार करोड़ लोग अंधे हैं। इनमें से भारत और चीन में उनपचास परसेंट लोग तो भारत और चीन में ही हैं। तो जो अपनी आंखों से नहीं देख सकते वो भी तो इस दुनिया में जीते हैं, वो भी तो अपने आप को स्टेबल करते हैं। तो आपके पास तो खुश होने की ये वजह भी है। भगवान को धन्यवाद कहें कि मैं देख सकता हूं, भगवान को धन्यवाद दे कि आप सुन सकते हैं। जी हां, इस पूरी दुनिया में वर्ल्ड फेडरेशन ऑफ डीफ के अनुसार सात करोड़ लोग सुन नहीं सकते हैं, फिर भी वो जीते हैं। तो आप तो ये खुश रहें, ये खुश रहने की वजह है और भगवान को धन्यवाद दें कि आप सुन सकते हैं। जो सात करोड़ लोग हैं वो नहीं सुन सकते, फिर भी तो वो इस दुनिया में जीते हैं। तो आपको तो भगवान को धन्यवाद देने की ये वजह है। थर्ड, खुश रहें कि आप चल सकते हैं। धन्यवाद दें भगवान को कि आप चल सकते हैं। डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट कहती है कि इस पूरी दुनिया में छह करोड़ लोग चल नहीं सकते हैं, साढ़े सात करोड़ लोग व्हील चेयर पे चलते हैं। तो ये ये लोग भी तो इस दुनिया में जीते हैं। तो आपको तो खुश रहना हो, होना चाहिए, आपको तो भगवान को धन्यवाद देना होना चाहिए। आपके पास तो खुशी की वजह है कि आप चल सकते हो, आप फिर सकते हो। भगवान को धन्यवाद दें कि आपके सिर पर छत है, आपके पास में आपका घर है। वर्ल्ड ह्यूमैनिटी की रिपोर्ट कहती है कि पूरे विश्व में पंद्रह करोड़ लोग ऐसे हैं जिनके पास घर नहीं है, वो बिना घर के रहते हैं। एक सौ साठ करोड़ लोग ऐसे हैं जिनकी छत टूटी फूटी है। तो भगवान को आपको धन्यवाद देना चाहिए और अपने आप में खुशी की वजह होनी चाहिए कि आपके पास घर है, आपके पास छत है रहने के लिए। दुनिया में ऐसे भी लोग हैं जिनके पास छत नहीं है, जिनके पास लोगों के पास रहने का ठिकाना नहीं है। भगवान को धन्यवाद दें, अपने आप में खुश रहें कि आपके पास भोजन है। डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट कहती है कि पूरे विश्व में पांच करोड़ लोग सालाना खाना नहीं मिलने से मर जाते हैं, भूख से मर जाते हैं। अनाथ बच्चे खाना खाने से, खाना नहीं खाने से मर जाते हैं। पांच करोड़ लोग सालाना जिनको भोजन नहीं मिलता है वो मर जाते हैं। तो भगवान को धन्यवाद दे कि आपके पास अच्छा भोजन है, आपके पास अच्छा परिवार है, आपके पास में अच्छा घर है। ये आपको खुश होने की एक अच्छी वजह होनी चाहिए। भगवान को धन्यवाद दे कि आपके पास परिवार है, आप अनाथ नहीं हो, आपके पास माँ बाप है, भाई है, बहन है। यूनिसेफ की रिपोर्ट कहती है कि इस विश्व में सोलह करोड़ बच्चे अनाथ हैं, जिनके न तो मां है, न बाप है, न भाई है, न बहन है। सत्रह करोड़ बच्चे मजदूरी करते हैं, मजदूरी करके अपना पेट पालते हैं। तो आपको ये खुश रहने की वजह और भगवान को धन्यवाद देना चाहिए कि आपके पास परिवार है, आपके पास मम्मी पापा है, आपके पास दादा दादी है, आपके पास भाई बहन है, आपके पास परिवार है। तो भगवान को इस बात का तो आपको धन्यवाद देना होगा। बाकी बहुत से बच्चे ऐसे भी हैं जो अनाथ हैं, जो भूखमरी से मर जाते हैं और अपने पेट पालने के लिए मजदूरी करते हैं। भगवान को धन्यवाद दे कि आप पढ़ लिख सकते हैं। आपके खुश रहने की एक वजह है कि आप पढ़ लिख सकते हैं। यूनेस्को की एक रिपोर्ट कहती है कि सालाना 26 करोड़ बच्चे स्कूल नहीं जाते पढ़ने के लिए। क्यों? क्योंकि उनके पास पैसा नहीं होता है। गरीबी के कारण पढ़ने नहीं जा सकते हैं। गरीबी के कारण उनके पास किताबें खरीदने के पैसे नहीं होते हैं, उनके पास कॉपियाँ खरीदने के पैसे नहीं होते। इसलिए 26 करोड़ बच्चे स्कूल नहीं जा पाते। भगवान को शुक्रिया अदा करें और अपने आप को खुशी दे कि आप पढ़ लिख सकते हैं। भगवान को धन्यवाद दें और अपने आप को खुशी दें कि आप साफ पानी पीते हैं। डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट के अनुसार पूरे विश्व में 200 करोड़ लोग गंदा पानी पीते हैं।
नालियों का पानी पीते हैं, इतना गंदा पानी पीते हैं कि अगर आप देख लो तो वो पानी आपके गले में नहीं उतरे। तो भगवान को शुक्रिया अदा करें, अपने आप को खुशी की एक वजह दे कि आप साफ पानी पीते हो। ऐसे लोग भी हैं जो बिल्कुल गंदा पानी पीते हैं जीने के लिए, अगर नहीं पिए तो मर जाते हैं, इसीलिए मजबूरी में गंदा पानी पीते हैं। भगवान को धन्यवाद दें और अपने आप में खुशी जाहिर करें कि आपके पैरों में जूते हैं। डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट के अनुसार 60 करोड़ लोगों के पैरों में जूते नहीं है, नंगे चलते हैं गरीबी के कारण, पैसा नहीं होने के कारण। तो यह आपको खुश होने की वजह है। तो भगवान को शुक्रिया अदा करें, भगवान को धन्यवाद दें और अपने आप को खुश होने की वजह आप ढूंढें कि आपके पास छत है, आपके पास परिवार है, आप सुन सकते हैं, आप देख सकते हैं, आप बोल सकते हैं, आपके सर पर छत है, आप स्कूल जा सकते हो और आपको भरपेट भोजन मिलता है। बाकी दुनिया में ऐसे लोग भी हैं जिनको न तो खाना मिलता है, अनाथ है, छत नहीं है, अच्छा पानी नहीं है, फिर भी वो जीते हैं और फिर भी वो अपनी लाइफ को स्टेबल करने की कोशिश करते हैं। तो आपको भगवान को धन्यवाद देना चाहिए कि इन नौ वजह से आप खुश हैं। इन नौ वजह से भगवान को शुक्रिया अदा करना चाहिए कि नौ वजह है आपके पास खुश होने की।